Hello friends, welcome to Intelligence Travel Talk. Friends, आज हम उदयपुर ट्रिप प्लान के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो बेसिकली आज मैं आपको टू डेज और थ्री डेज का ट्रिप प्लान देने वाला हूं उदयपुर का। सो बेसिकली राजस्थान पे बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल हैं हमारे चैनल पे और बहुत सारे ब्लॉग्स भी अवेलेबल हैं। उदयपुर ट्रिप प्लान से रिलेटेड भी एक वीडियो अवेलेबल है, लेकिन इस वीडियो में मैं कुछ बहुत सारी एडिशनल इन्फॉर्मेशन ऐड करने वाला हूं। बिल्कुल न्यू वे में आपको यहाँ पर ट्रिप प्लान देने वाला हूँ। तो बेसिकली आप चाहें तो ओल्ड वीडियो भी वॉच कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में आपको बहुत सारी न्यू इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो इस वीडियो को अगर आप बहुत अच्छे से वॉच करेंगे और प्लान करेंगे उदयपुर ट्रिप को, तो आप बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाले हैं। तो अगर हम यहाँ पर ट्रिप प्लान को स्टार्ट करें तो बेसिकली मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ और उसके बाद फिर मैं आपके साथ आइटनरी भी डिस्कस कर लेता हूँ। तो पहले अगर हम लोग डिस्कस करते हैं बेस्ट सीजन की, तो बेस्ट सीजन क्या रहेगा उदयपुर जाने के लिए? तो बेसिकली अक्टूबर से लेकर मार्च तक आप प्लान कर सकते हैं, लेकिन उसमें से भी अगर मैं सबसे बेस्ट की बात करूं तो आप दिसंबर जनवरी प्लान करिए, आप बहुत ज्यादा एंजॉय करेंगे। इसके अलावा अगर हम लोग डिस्कस करते हैं कि उदयपुर में होटल आपको कहां पर लेनी चाहिए, तो उदयपुर में जो होटल हैं वो आप ले सकते हैं सिटी पैलेस के आसपास। स्पेशली मैं बोलूंगा आप lake pichola के आसपास होटल लीजिए। अगर आप लेक व्यू के साथ होटल ले सकते हैं तो वो बहुत ही अल्टीमेट रहेगा। थोड़े कॉस्टली पड़ेंगे लेकिन आप बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे। लेकिन अगर मैं on an average hotel price की यहाँ पर बात करूं तो आप वन थाउजेंड से लेकर टू थाउजेंड की रेंज में एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक बजट फ्रेंडली होटल जो फैमिली के लिए भी सुटेबल हो। Now friends, अगर हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करें कि उदयपुर पहुंचे कैसे, तो बेसिकली उदयपुर जाने के लिए दिल्ली से या जयपुर से बस कनेक्टिविटी, ट्रेन कनेक्टिविटी बहुत ही बढ़िया है। स्पेशली अगर मैं दिल्ली से बात करूं तो अगर आप ट्रेन से जाना चाहते हैं तो थर्ड ए सी का जो किराया है वो इलेवन हंड्रेड के आसपास है और स्लीपर का फाइव हंड्रेड रुपीज है। और फ्लाइट की कनेक्टिविटी भी बढ़िया है, यहाँ से दिल्ली से twenty five hundred to three thousand की रेंज में आपको फ्लाइट मिल जाती है अगर आप प्री बुकिंग करवा लेते हैं। तो उदयपुर आप काफी आसानी से पहुंच सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करें कि उदयपुर में आपको कितने दिन देने चाहिए, तो फ्रेंड्स उदयपुर जैसा मैंने स्टार्टिंग में भी आपको बोला कि दो दिन तो आपको देने ही चाहिए एटलीस्ट, लेकिन अगर आप थ्री डेज देते हैं या उससे ज्यादा देते हैं तो एक्सीलेंट रहेगा। थ्री डेज अगर आप दे पाए ना तो आप बहुत ज्यादा अच्छे से एंजॉय करेंगे, रिलैक्सिंग मैनर में आप एंजॉय करेंगे। Now friends, next point ये डिस्कशन के लिए होगा कि उदयपुर में आप ट्रेवल कैसे करें।
बेसिकली अगर हम लोग उदयपुर में डिस्कस करें ना, तो जो मेन अट्रैक्शन है सिटी के अंदर वाले जो अट्रैक्शन है वो बिल्कुल आसपास हैं। मीन्स आप बोल सकते हैं कि एक अट्रैक्शन से दूसरे अट्रैक्शन तक मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्टेंस भी जो होगा वो थ्री टू फोर किलोमीटर ही होगा। यहाँ पर मैं सिटी के अंदर वाले अट्रैक्शंस की बात कर रहा हूँ। तो ना उसके लिए आपको ना कोई प्राइवेट टैक्सी बुक करवाने की जरूरत नहीं है जब आप सिटी के अंदर रहने वाले हैं। आप चाहें तो करवा सकते हैं फुल डे के लिए, लेकिन अगर आप बजट ट्रैवलिंग प्रेफर करते हैं तो फिर जरूरत नहीं है। आप नॉर्मली चाहें तो एक ऑटो बुक करवा सकते हैं सुबह से शाम तक के लिए। पाँच सौ से छह सौ में आपको ऑटो मिल जाती है और उसमें आप बड़े आराम से चार से पांच लोग बैठकर सारे टूरिस्ट स्पॉट वहां पर कवर कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाने के लिए ऑटो का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो ओला उबर का भी यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें, जैसा हम करते हैं, आप स्कूटी या बाइक रेंट पे ले सकते हैं। थ्री हंड्रेड रुपीज में आपको स्कूटी मिल जाएगी। आप ब्लॉग्स देख सकते हैं, हमने उदयपुर के ऊपर सारे के सारे ब्लॉग जो हैं वो चैनल पे डाले हुए हैं। तो वहां पर हम लोगों ने स्कूटी से ही कंप्लीटली ट्रैवल किया है उदयपुर, और उसके आसपास की लोकेशन भी हमने स्कूटी से ही कवर की हुई है। तो थ्री हंड्रेड रुपीज के आसपास आपको बड़े आराम से स्कूटी मिल जाती है। यस, अगर आप सिटी से बाहर जाते हैं, डे ट्रिप्स के लिए जाते हैं, क्योंकि उदयपुर से बहुत बढ़िया बढ़िया डे ट्रिप्स है जिसके बारे में मैं आगे डिस्कशन करने वाला हूं, जो आपको जरूर करनी चाहिए, तो फिर वहां पर आप प्राइवेट टैक्सी यूज कर सकते हैं, या तो फिर आप बस के थ्रू जा सकते हैं, या तो फिर अगेन एक्टिवा या बाइक से जा सकते हैं, जो हम प्रेफर करते हैं। लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा अगर आप फैमिली में जा रहे हैं तो आप प्राइवेट टैक्सी बुक करवाइए। उसका रीजन भी मैं आपको आगे जाकर जरूर बताऊंगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो फूड एंड शॉपिंग के ऑप्शंस हैं वो मैं आइटनरी के साथ साथ ही डिस्कशन करते चले जाऊंगा, ट्रिप प्लान के साथ ही आपको बताते चले जाऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग टू डेज के लिए ट्रिप प्लान डिस्कस करेंगे, then उसके बाद थ्री डेज के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर हम लोग यहाँ पर ट्रिप प्लान स्टार्ट करें तो let suppose आप डे वन में nine o'clock eight o'clock तक मॉर्निंग में आप उदयपुर पहुंच गए। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप नाइट की ट्रेन या बस ही लीजिए ताकि आपका होटल का खर्चा भी बचे। तो जैसे कि अगर आप सुबह आठ नौ बजे तक पहुंच जाते हैं तो उसके बाद आप थोड़ा सा होटल में फ्रेशन अप हो जाइए और उसके बाद ट्राई करिए कि टेन टेन थर्टी तक, ठीक है, आप होटल से निकल जाइए। एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, जब आप होटल में नाइन ओ क्लॉक के आसपास पहुंच जाते हैं या उससे भी जल्दी पहुंच जाते हैं तो चेक इन टाइम की प्रॉब्लम होती है। उससे रिलेटेड मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बना रखी है होटल टिप्स से रिलेटेड, जो अभी लेटेस्ट पब्लिश की है मैंने, तो उस वीडियो को आप जरूर वॉच करिए, वहां पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो यहां पर अगर हम लोग डिस्कशन करें कि लेट सपोज आप टेन टेन थर्टी तक निकल गए, ठीक है, तो उसके बाद आपको करना क्या है, आप ब्रेकफास्ट कर लीजिए पहले। वैसे जैसा मैंने आपको बोला है कि होटल आपको सिटी पैलेस या lake pichola के आसपास ही लेना है, तो वहां पर आपको ब्रेकफास्ट के बहुत सारे अच्छे ऑप्शन मिल जाएंगे। आप चाहें तो किसी रेस्टोरेंट में बैठकर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप सिटी पैलेस के आसपास जो स्ट्रीट फूड के ऑप्शन है वहीं पे आप ब्रेकफास्ट कर लीजिए। लेकिन उससे भी पहले अगर आप चाहें तो सिटी पैलेस के पास में ही जगदीश टेम्पल है, वहां पर आप दर्शन कर लीजिए भगवान जी के और अपने दिन की अच्छी शुरुआत कीजिए। और उसके बाद फिर आप ब्रेकफास्ट कर लीजिए। और उसके बाद फ्रेंड्स कोशिश करिए कि eleven, eleven thirty, twelve o'clock तक जितना भी आपको सूट करे आप ना सिटी पैलेस के अंदर चले जाइए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको टिकट्स के बारे में बता देता हूँ। जैसा मैंने आपको बोला कि आपको म्यूजियम देखना है, ठीक है, आप नॉर्मली वॉक भी कर सकते हैं आउटर एरिया में, और इसके अलावा आप बोटिंग जरूर कीजिए। तो यहाँ पर अगर मैं सबके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दूं तो अगर आप नॉर्मली वॉक करना चाहते हैं आउटर एरिया में तो टिकट प्राइस है थर्टी रुपीज। इसके अलावा अगर आप म्यूजियम देखना चाहते हैं तो थ्री हंड्रेड रुपीज है। और अगर आप स्टूडेंट हैं तो इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा, स्टूडेंट आईडी कार्ड शो करने पर म्यूजियम की टिकट हंड्रेड रुपीज हो जाती है। तो काफी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, बहुत ज्यादा कंसेशन मिलता है। और इसके अलावा जो बोटिंग के प्राइसेस हैं, तो बेसिकली बोटिंग जो है वो सिटी पैलेस के अंदर से ही आप करेंगे, ठीक है, रास्ता बना हुआ है सिटी पैलेस के अंदर से, और बोट के थ्रू आप जग मंदिर जाते हैं। जग मंदिर फ्रेंड्स ब्लॉग भी अवेलेबल है, आप देखिएगा। वैसे हर एक चीज का ब्लॉग अवेलेबल है उदयपुर के ऊपर, आप चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं हमारे चैनल पे। तो यहाँ पर अगर हम लोग डिस्कस करते हैं ना जग मंदिर के बारे में, तो जग मंदिर एक बहुत ही एक्सीलेंट प्लेस है, आपको जरूर जाना चाहिए। थोड़ा सा कॉस्टली है बोटिंग करना सिटी पैलेस के अंदर से, लेकिन वर्थ है, आपको करना चाहिए। तो बोटिंग के प्राइसेस की अगर मैं बात करूं तो टेन टू टू अगर आप करते हैं तो फाइव हंड्रेड रुपीज है और चिल्ड्रन के लिए टू फिफ्टी। और अगर आप थ्री टू फाइव करते हैं तो ये एट हंड्रेड रुपीज हो जाता है और जो चिल्ड्रन है उनके लिए हो जाता है फोर फिफ्टी। और ये ध्यान रखिएगा, मैं अक्टूबर से लेकर मार्च तक के प्राइसेस आपको बता रहा हूँ, वैसे वही सीजन टाइम है, उस टाइम ही आपको जाना चाहिए। तो यहां पर ना इस पॉइंट को समझिएगा कि दोनों के अपने एडवांटेजेस हैं और डिसएडवांटेजेस हैं। टेन टू टू का अपना एडवांटेज है, प्राइस कम है, इसके अलावा लंबी लंबी लाइन में आपको लगना नहीं पड़ता, ज्यादा क्राउड नहीं होता उस टाइम पे, और फोटोज बहुत अच्छी आप क्लिक कर सकते हैं डे लाइट में। अब अगर हम लोग बात करते हैं थ्री टू फाइव की, तो थ्री टू फाइव में क्राउड बहुत ज्यादा होगा, प्राइस भी ज्यादा है, लेकिन आप शाम के व्यूज भी बहुत ज्यादा अच्छे से एंजॉय करते हैं। अगर आप दिसंबर जनवरी के टाइम में जाते हैं तो पांच साढ़े पांच के आसपास अंधेरा होने लगता है, आप बेसिकली सनसेट एंजॉय कर सकते हैं। तो अपने एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। देखिए, एक बार अगर आप साढ़े ग्यारह बारह बजे सिटी पैलेस के अंदर चले गए तो वो आपके ऊपर है कि आपको पहले म्यूजियम देखना है कि पहले आपको बोटिंग करनी है, वो आप डिसाइड कीजिए। पर्सनली दोनों ही मीन्स इन्वायरमेंट अच्छा है। वैसे सिटी पैलेस के अलावा भी उदयपुर में बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां पर शाम का व्यू बहुत अच्छा रहता है। तो पर्सनली मैं दिन का टाइम प्रेफर करूंगा बोटिंग के लिए, क्योंकि और भी बहुत सारी चीजें जो हम लोग शाम को वहां पर कर सकते हैं, सनसेट एंजॉय कर सकते हैं और कई जगहों से, तो प्राइस भी सेव होगा और फोटोज और वीडियोस भी अच्छी आएंगी। तो इस पॉइंट को मैं कंसिडर करूंगा, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चूज कर सकते हैं। तो अगर हम लोग म्यूजियम की बात करते हैं ना, तो एटलीस्ट आप मान के चलिए कि two hours two and half hours आपको लग जाएगा आउटर एरिया सिटी पैलेस का कवर करने में और म्यूजियम कवर करने में। बहुत बहुत कुछ है देखने को। और बोटिंग में भी आप मान के चलिए वन एंड हाफ आवर आपको लगने वाला है। तो आपका ना पूरा शाम आपकी हो ही जाने वाली है। मीन्स आप फाइव फाइव थर्टी को ही बाहर आ पाओगे अगर आप ट्वेल्व ओ क्लॉक पे अंदर जा रहे हो। इसके अलावा एक पॉइंट ध्यान रखिएगा कि सिटी पैलेस जब आप अंदर जा रहे हो ना तो ब्रेकफास्ट अच्छे से कर लीजिएगा, क्योंकि ना सिटी पैलेस के अंदर ऑप्शंस तो हैं लेकिन थोड़े कॉस्टली हो जाएंगे और आप इतना ज्यादा वॉक करेंगे इतना ज्यादा वॉक करेंगे कि आपको वापस से भूख लग जाएगी। तो आप थोड़ा बहुत सिटी पैलेस के अंदर भी लंच वगैरह ले सकते हैं, लेकिन मेन आप यही कोशिश कीजिएगा कि आप स्टार्टिंग से ब्रेकफास्ट करके चलिए। फ्रेंड्स, इसके अलावा सिटी पैलेस में और भी बहुत सारी चीजें हैं करने के लिए, जैसे कि आप विंटेज कार म्यूजियम एंजॉय कर सकते हैं। नाइन टू नाइन उसकी टाइमिंग होती है। टिकट प्राइस के अगर मैं बारे में बात करूं तो फोर हंड्रेड रुपीज एडल्ट के लिए है, टू फिफ्टी रुपीज चिल्ड्रन के लिए है। इसके अलावा क्रिस्टल गैलरी है, seven hundred and five hundred tickets है आपकी एडल्ट और चिल्ड्रन के लिए, nine to six thirty timing है। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें, लाइट एंड साउंड शो है, टू डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके लाइट एंड साउंड शो होते हैं, ठीक है। थ्री हंड्रेड टू हंड्रेड के आसपास इसके भी टिकट प्राइजेस हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं करने के लिए, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि अगर आप म्यूजियम कर लीजिए, उसके अलावा नॉर्मल वॉक कर लीजिए और इसके अलावा आप बोटिंग कर लीजिए। और फ्रेंड्स, बोटिंग के लिए भी ना बहुत सारे और ऑप्शंस हैं आपके पास, जैसे कि अगर आप चाहें तो प्राइवेट बोट बुक करवा सकते हैं। सेवन पर्सन के लिए सेवन सीटर अगर आप बुक करवाते हैं तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड है I think, और फिफ्टी एट हंड्रेड है, वही टेन टू टू और थ्री टू फाइव। इसके अलावा थर्टीन टू एटीन सीटर भी है, fifteen thousand and seventeen thousand, इस तरह के प्राइसेस हैं, तो वो भी ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। लेकिन जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना वही आपके लिए मेन रहेगा और उसी में फाइव थर्टी तक आप बिजी रहेंगे, ये मान के चलिए। अगर आप eleven thirty twelve o'clock तक एंट्री लेते हैं तो म्यूजियम, नॉर्मल वॉकिंग और वहां पर बोटिंग, इतना आप कर लीजिए, मोर देन इनफ है। और उसके बाद आप पूरी कोशिश कीजिए कि फाइव थर्टी तक आप बाहर निकल जाइए सिटी पैलेस के। कुछ स्नैक्स लेना है तो जल्दी से स्नैक्स ले लीजिए और चले जाइए बागोर की हवेली। तो बेसिकली फ्रेंड्स, अगर हम लोग बागोर की हवेली के बारे में डिस्कशन करें ना, तो यहाँ पर म्यूजियम भी है, चीजें हैं देखने के लिए, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप वहां पर देखिए फोक डांस। तो फोक डांस धरोहर के नाम से फेमस है, काफी बढ़िया फोक डांस होता है। तो उसकी जो टाइमिंग होती है वो होती है आपकी सेवन टू एट, लेकिन जो एंट्री है वो सिक्स फिफ्टीन से स्टार्ट हो जाती है। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा कि जो पहले आएगा वो पहले बैठेगा। तो टिकट प्राइसेस अलग अलग नहीं है, तो आप कोशिश कीजिए कि आप सिक्स ओ क्लॉक तक वहां पहुंच जाइए ताकि आप सामने बैठ पाएं और अच्छे से डांस एंजॉय कर पाएं। एक पॉइंट और है कि अगर आप छह बजे पहुंचते हैं तो मैक्सिमम चांसेस हैं सीजन टाइम में आपको टिकट ना मिले, तो आप टिकट ऑनलाइन बुक करवा लीजिए। मैं आपको ऑनलाइन प्राइस यहाँ पर बता देता हूँ। ऑनलाइन प्राइस है आपका एक सौ पंद्रह रुपए, वन वन फाइव। वैसे प्राइस हंड्रेड रुपीज ही है, लेकिन ऑनलाइन चार्जेस मिला के वो एक सौ पंद्रह रुपए हो जाता है। इसके अलावा साइट का नाम भी मैं आपको बता देता हूँ, Dharohar folk dance dot in. तो यहाँ पर जाके आप टिकट अपनी बुक करवा सकते हैं, पहले से ही बुक करवा लीजिएगा। वेल प्लान करेंगे तो बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे उदयपुर में। तो friends seven to eight folk dance enjoy कर लेने के बाद, वैसे मैं आपको ये भी बता दूं कि जो बागोर की हवेली है वो सिटी पैलेस से बहुत नियर बाय है, गणगौर घाट पे है, मीन्स गणगौर घाट के बिल्कुल नियर पे है, तो आप काफी आसानी से वहां पहुंच जाएंगे। तो basically seven to eight folk dance enjoy कर लेने के बाद फिर आप फ्रेंड्स कोशिश करिए गणगौर घाट में नाइट के व्यू एंजॉय करिए। यकीन मानिए इस पे भी ब्लॉग है, आप बहुत ज्यादा एंजॉय करेंगे वहां पर नाइट पे। और अगर आप चाहें तो टाइम अगर परमिट करता है और अगर अभी भी एनर्जी है आप में, तो आप जा सकते हैं अमराई घाट और वहां पर डिनर कर सकते हैं। बेसिकली अमराई घाट पे अमराई रेस्टोरेंट है, काफी फेमस है, और भी बहुत सारे रेस्टोरेंट हैं। अगर आप लेक व्यू के साथ डिनर का ऑप्शन चूज करेंगे तो ऑब्वियसली बात है थोड़ा बहुत आपको कॉस्टली पड़ेगा, लेकिन एक बार आप जरूर एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बजट ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो फिर आप कहीं और भी डिनर कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं उदयपुर पे, लेकिन आप अमराई घाट जरूर विजिट कर सकते हैं, नाइट के व्यूज वहां से आपको एक्सीलेंट मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स फिर आपका यहाँ पर डे वन जो है वो फिनिश हो जाएगा। और अब अगर हम डे टू के बारे में डिस्कशन करें तो फ्रेंड्स अगर आप सुबह जल्दी उठ सकते हैं तो आप सुबह जल्दी उठकर सनराइज देखने के लिए चले जाइए बाहुबली हिल्स की तरफ। फ्रेंड्स ये आपका ग्यारह टू बारह किलोमीटर के डिस्टेंस पे है सिटी पैलेस से, मेन सिटी सेंटर से, और आप बड़े आराम से टैक्सी बुक करके या ऑटो बुक करके जा सकते हैं। बट मेन स्पॉट तक पहुंचने के लिए ना आपको वहां पर ट्रैक करना पड़ता है, मीन्स एक लोकेशन के बाद ऑटो या टैक्सी आपको वहां पर उतार देगी, उसके बाद आपको फिर ट्रैक करना पड़ेगा। फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स का शॉर्ट ट्रैक है और आप काफी ज्यादा एंजॉय करेंगे, यकीन मानिए। थोड़ा सा अगर आप एडवेंचर करना चाहते हैं और सनराइज एंजॉय करना चाहते हैं तो एक बहुत बढ़िया प्लेस है आपके लिए बाहुबली हिल्स। तो फ्रेंड्स बाहुबली हिल को अच्छे से एंजॉय कर लेने के बाद अब आप अपने होटल की तरफ वापस आ जाइए, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप रास्ते में चाहें तो आप fateh sagar lake पे रुक सकते हैं फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए। वैसे आपको fateh sagar lake आफ्टरनून या इवनिंग में वापस आना ही है, तो आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और होटल आने के बाद ना अगर आप सिर्फ टू डेज के लिए हैं तो चेकआउट कर दीजिए और लगेज रूम पे अपना सामान रखा दीजिएगा फ्रेशन अप हो जाने के बाद। और इसके अलावा अगर आपने होटल में ब्रेकफास्ट इंक्लूड नहीं करवाया है तो फिर आप ब्रेकफास्ट बाहर करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। वैसे मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि उदयपुर में खाने पीने के इतने अच्छे अच्छे ऑप्शन है ना, स्ट्रीट फूड के और अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट हैं, तो होटल में ब्रेकफास्ट इंक्लूड मत करवाइए, बाहर फूड एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पर जब आप बाहर ब्रेकफास्ट करेंगे ना तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप डायरेक्टली ना सहेलियों की बाड़ी ही चले जाइए, ठीक है, वहां आपको विजिट करना है। वैसे सहेलियों की बाड़ी शाम को ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन शाम को करने के लिए हमारे पास और भी बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें हैं। तो सहेलियों की बाड़ी आप आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, जब तक भी आप तैयार होकर निकल पाए, आप सहेलियों की बाड़ी चले जाइए और सहेलियों की बाड़ी के आसपास ही आप ब्रेकफास्ट कर लीजिए। ट्वेंटी रुपीज आपकी एंट्री टिकट है वहां पर, आप बड़े आराम से वहां पर वन आवर तक एंजॉय कर सकते हैं। और अगर आप सहेलियों की बाड़ी में गाइड करना चाहें तो fifty to hundred rupees ticket है। वैसे सिटी पैलेस में भी आप गाइड कर सकते थे, आ, मैंने आपको बताया नहीं, two hundred to three hundred rupees charges होते हैं। काफी अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है। तो सिटी पैलेस में गाइड करना I think ज्यादा बेटर रहेगा आपके लिए, लेकिन आप चाहें तो सहेलियों की बाड़ी में भी कर सकते हैं। वैसे जनरली हम खुद से घूमना प्रेफर करते हैं, लेकिन सबकी अपनी पर्सनल चॉइस होती है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। और इसके अलावा जैसे ही आप सहेलियों की बाड़ी एंजॉय करके फिर बाहर की तरफ निकलेंगे तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपके पास ना दो से तीन ऑप्शन यहाँ पर क्रिएट होते हैं। मैं सारे ऑप्शंस आपको बता देता हूं, फिर आपको जो ऑप्शन अच्छा लगे आप वो चूज कर लीजिए। आप यहाँ पर सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस की तरफ जा सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस की तरफ जाते हैं, मान लीजिए आप इलेवन इलेवन थर्टी के आसपास, ट्वेल्व ओ क्लॉक के आसपास भी निकल रहे हैं, तो सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस ना सिटी से अच्छा खासा दूर है, तो आपको आधा घंटा लग जाएगा। और आपको यहां पर मैं रेकमेंड करूंगा कि आप ना प्राइवेट टैक्सी करके जाइए, ओला उबर करके मत जाइए, ठीक है। प्राइवेट टैक्सी आप बुक कीजिए और ऑटो से भी मत जाइए, कोशिश करिए प्राइवेट टैक्सी बुक कीजिए, क्योंकि ना वहां पर ना बहुत ज्यादा हाइट पे आपको जाना है। मीन्स एक लोकेशन तक तो आपको सभी के सभी ले जाएंगे, लेकिन उसके बाद आपको काफी हाइट पे जाना होता है, बहुत ही ज्यादा स्लोपी है। तो वहां पर अगर आप लोकल टैक्सी वहां से करेंगे तो वो आपको ऊपर तक पूरा ले जाएंगे। ओला उबर अगर आप करेंगे तो आपको फिर एक पॉइंट के बाद वो लेकर नहीं जाएंगे, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा अगर आप खुद की कार से जा रहे हैं तो थोड़ा सा मतलब ट्रिकी रास्ता है, थोड़ा सा डेंजरस है, तो अगर आप एक्सपीरियंस ड्राइवर नहीं है ऐसी रोड्स पे चलाने के लिए तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि वहां से फिर आप शेयर्ड जीप पे चले जाइए, शेयर टैक्सी जो होती है उस पर चले जाइए। वन फिफ्टी रुपीज चार्ज होते हैं मेन गेट से, जो हाइट है वहां पर जाने की मैं बात कर रहा हूं, या वहां से आप दूसरी गाड़ी बुक कर लीजिए। अगर आप पर्सनल गाड़ी बुक करते हैं तो फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड में आपकी पर्सनल गाड़ी यहां पर बुक हो जाती है। तो सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अच्छा प्लेस है एक बार जाने के लिए, लेकिन रास्ता चूंकि काफी डिफिकल्ट है इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं। तो यहां पर जैसे ही आप सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस पहुंचेंगे वहां पर आप one hour one and half hour enjoy कीजिए। एक पॉइंट और ध्यान दीजिएगा, सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस भी एक ऐसा प्लेस है जो कि सनसेट के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। लेकिन अगेन पॉइंट यही है कि अगर आप सिर्फ टू डेज के लिए हैं, अगर आप थ्री डेज के लिए तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर आप इस प्लेस को शाम के टाइम पे भी इंजॉय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ टू डेज के लिए है ना, तो शाम को आपके पास करने के लिए और भी बहुत सारी अच्छी चीजें हैं, इसलिए आप Sajjangarh fort palace day time पे ही आ जाइए। और फ्रेंड्स, सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस से रिलेटेड मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ। कार पार्किंग टू ट्वेंटी रुपीज़ है, bike parking thirty five rupees, entry charges seventy rupees हैं और फाइव पी एम के बाद एंट्री नहीं होती है। तो फ्रेंड्स सज्जनगढ़ फोर्ट एंजॉय कर लेने के बाद मान लीजिए तीन बजे तक चार बजे तक आप वापस आ गए और अगर आपको अभी लंच करना है तो आप लंच कर सकते हैं। वैसे मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप सुखादिया सर्कल जा सकते हैं, वहां पर स्ट्रीट फूड के लंच के आपको बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो वहां पर एक बार तो जाना बनता ही है। और अगर आप चाहें तो किसी रेस्टोरेंट में भी जाकर लंच कर सकते हैं। तो उसके बाद ना थोड़ा सा रिलैक्स कर लीजिए, मीन्स लंच कीजिए, थोड़ा रिलैक्स कर लीजिए और उसके बाद फिर आप यहाँ पर चले जाइए करणी माता जी के मंदिर। तो बेसिकली करणी माता जी के मंदिर ना दूध तलाई के पास आपको जाना है। सिटी पैलेस से forty to fifty rupees auto वाले लेते हैं, आपको पहुंचा देंगे वहां पर। तो दूध तलाई के पास ना बेसिकली आपको रोपवे का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर यहाँ पर मैं रोपवे के प्राइसेस की बात करूँ तो वन ट्वेंटी रुपीज होता है। वैसे आप जो प्राइवेट भी बुक करवा सकते हैं, फोर कैबिन, टू कैबिन और उससे ज़्यादा कैबिन वाले ऑप्शन भी हैं, तो प्राइवेट के चार्जेस बढ़ते चले जाएंगे, लेकिन एक नॉर्मल प्राइस जो मैं आपको बता रहा हूँ वन ट्वेंटी रुपीज आना जाना आपका लगता है। तो यहाँ पर आप पूरी कोशिश कीजिएगा कि करणी माता जी के मंदिर आप ऐसे टाइम पे जाइएगा कि वापसी आते आते अंधेरा हो जाए, मतलब सिक्स ओ क्लॉक लगभग लगभग हो जाए, सिक्स पी एम हो जाए, क्योंकि ना ऊपर से व्यूज बहुत एक्सीलेंट दिखाई देते हैं लेक के और पूरे सिटी के व्यूज बहुत ही बढ़िया आपको दिखाई देंगे, नाइट व्यू। तो आप ऐसे टाइम पे जाइए कि जाते समय थोड़ा सा उजाला हो, वो व्यूज भी आप एंजॉय करिए और वापसी आते समय अंधेरा हो जाए। तो करणी माता जी के मंदिर जाते समय इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा, लाइंस थोड़ी लंबी होती हैं रोपवे के लिए, तो थोड़ा सा टाइम लेकर ही आप जाइएगा। Three thirty four ओ क्लॉक तक अगर आप पहुंच जाएंगे वहां पर रोपवे के आसपास तो सबसे बेस्ट टाइमिंग आपके लिए रहेगी। तो सज्जनगढ़ फोर्ट से आने के बाद लंच करने के बाद आप वहां पर जा सकते हैं। और उसके बाद मान लीजिए six thirty seven o'clock तक आप आ गए, तो उसके बाद फ्रेंड्स आप फिर चले जाइए fateh sagar lake पे। fateh sagar lake फ्रेंड्स बहुत ही एक्सीलेंट है, क्योंकि वहां पर है बॉम्बे मार्केट। बहुत ही एक्सीलेंट एनवायरनमेंट रहता है इवनिंग के टाइम पे। Bombay market basically friends food के ऑप्शंस है वहां पर, ऐसा कोई मार्केट नहीं है। स्ट्रीट फूड के लाजवाब ऑप्शन आपको मिलते हैं और बहुत अच्छा एनवायरनमेंट रहता है। तो लेक भी है आपकी, तो आप ना वहां पर आराम से टू टू थ्री आवर्स तक एंजॉय कर सकते हैं, खा पी सकते हैं, फुल रिलैक्स कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स मैंने आपको ये बोला था कि डे टू के लिए सहेलियों की बाड़ी के बाद आपके पास ना दो तीन ऑप्शन हो सकते हैं। तो एक ऑप्शन तो मैंने आपको बता दिया कि आप सज्जनगढ़ फोर्ट चले जाइए, उसके बाद करणी माता जी के मंदिर और उसके बाद फिर आप यहाँ पे आ जाइए बॉम्बे मार्केट, fateh sagar lake. दूसरा ऑप्शन फ्रेंड्स ये हो सकता था आपके पास सहेलियों की बाड़ी के बाद कि आप सज्जनगढ़ फोर्ट ना जाएं और यहाँ पर ना जो fateh sagar lake है उस तरफ आ जाइए ट्वेल्व ओ क्लॉक के आसपास, क्योंकि ना fateh sagar lake दिन में आने के भी बहुत सारे एडवांटेजेस है। दिन में अगर आप fateh sagar lake आते हैं ना तो फिर आप कैमल राइड कर सकते हैं, हॉर्स राइडिंग कर सकते हैं, बोटिंग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए जो jag mandir था, जो सिटी पैलेस से जो आपने बोटिंग की है, उसके अलावा भी अगर आप बोटिंग करना चाहें या आप वहां पर बोटिंग नहीं किए क्योंकि बहुत ज्यादा कॉस्टली थी, तो यहाँ पर आपको नॉर्मल बोटिंग, शेयरिंग बोटिंग के चार्जेस बहुत सस्ते मिल जाएंगे, थर्टी फोर्टी रुपीज, और स्पीड बोट के चार्ज आपको मिल जाएंगे टू हंड्रेड रुपीज। तो काफी अच्छा ऑप्शन होता है। fateh sagar lake के आसपास भी आप बोटिंग यहाँ पर कर सकते हैं। और इसके अलावा जो मैंने आपको बताया कैमल राइड के जो चार्जेस हैं टू हंड्रेड रुपीज हैं कपल के लिए। हॉर्स राइडिंग आप कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस आपको डे टाइम में मिलते हैं। पार्क है fateh sagar lake पे, तो वो भी आप इंजॉय कर सकते हैं। और बॉम्बे मार्केट भी ओपन रहता है, तो आप स्ट्रीट फूड भी इंजॉय कर सकते हैं। तो आप बड़े आराम से पांच छह बजे तक fateh sagar lake के आसपास इंजॉय कीजिए और उसके बाद फिर आप करणी माता जी के मंदिर चले जाइए, जैसा पहले का हमारा प्लान था। इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि सहेलियों की बाड़ी के बाद आप करणी माता जी के मंदिर चले जाइए, थोड़ा टाइम आप बॉम्बे मार्केट में स्पेंड कर लीजिए और उसके बाद आप चले जाइए सज्जनगढ़ फोर्ट पैलेस, ताकि आप वहां पर सनसेट एंजॉय कर पाएं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। आपको ये पॉइंट समझना होगा। वैसे व्लॉग्स अवेलेबल हैं सभी चीजों पे, सज्जनगढ़ फोर्ट पे व्लॉग अवेलेबल नहीं है, बाकी सारी चीजों पे व्लॉग अवेलेबल है। तो आप उस पर आप समझ सकते हैं कि आपको किस टाइम पे कहां जाना चाहिए ताकि आप ज्यादा एंजॉय कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, लास्ट में अगर आपके पास थोड़ा भी टाइम बचे, अगर आप डे टू में वापस जाने वाले हैं तब तो आप लेट नाइट की ट्रेन करवाइएगा और फिर आप चले जाइएगा, लेकिन अगर आपके पास थोड़ा भी टाइम बचे तो आप अमराई घाट या गंगौर घाट भी जा सकते हैं और वहां के व्यूज फिर से एंजॉय कर सकते हैं। काफी रिलैक्सिंग है, मतलब आप वहां जाकर बैठ जाइए, आप बहुत अच्छा फील करेंगे। तो इसके बाद फिर आपका डे टू फ्रेंड्स यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन जो लोग यहाँ पर थ्री डेज के लिए एंजॉय करने वाले हैं या फोर डेज के लिए एंजॉय करने वाले हैं, उनके लिए भी यहाँ पर मैं प्लान बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, थर्ड डे में आप क्या कर सकते हैं, बेसिकली थर्ड डे में अगर आप थ्री डेज के लिए हैं तो टू डेज को आप बिल्कुल सेम रखिए और थर्ड डे में आप निकल जाइए डे ट्रिप के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर ना डे ट्रिप बहुत ही अच्छी अच्छी डे ट्रिप्स है। तो सबसे बेस्ट डे ट्रिप है मेरे अकॉर्डिंग, हमने भी की थी अभी, स्कूटी से की थी, आप व्लॉग देखिएगा, लेकिन आप प्राइवेट टैक्सी बुक करा लीजिएगा अगर आप फैमिली में जा रहे हैं तो। तो हमने जो डे ट्रिप की थी वो की थी haldighati और कुंभलगढ़ की। तो बेसिकली बहुत ही मजा आया था हमें। बट इस चीज को ध्यान रखिएगा कि बस से मत जाइएगा, क्योंकि ना आपको फिर बहुत ज्यादा बार चेंजेस करने पड़ेंगे और लास्ट डेस्टिनेशन तक आपको जाने के लिए वापस से टैक्सी करनी ही पड़ेगी। तो आप प्राइवेट टैक्सी करते हुए जाइए। और प्राइवेट टैक्सी करने का एक और एडवांटेज है कि बीच बीच में आप रुक कर जाइए, बहुत सारे और अट्रैक्शन पड़ते हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे व्यूज आपको और मिलते हैं। तो आप कुंभलगढ़ डायरेक्ट भी जा सकते हैं तो आपको थोड़ा सा कम टाइम लगेगा, लेकिन अगर आप वाया haldighati होते हुए जाते हैं तो टाइम थोड़ा बढ़ जाएगा, मतलब फिफ्टीन टू ट्वेंटी किलोमीटर्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे, लेकिन आप haldighati भी कवर कर पाएंगे। तो haldighati basically friends sixty kilometre है मेन आपका उदयपुर सिटी से। haldighati रोड पैंतालीस है, उसके आगे आपको पंद्रह किलोमीटर और जाना पड़ता है haldighati के लिए। तो haldighati आप जानते ही हैं, बहुत ही फेमस है। तो haldighati से फिर आपको साठ किलोमीटर और जाना पड़ेगा कुंभलगढ़ के लिए, ठीक है। कुंभलगढ़ दोस्तों, haldighati से जो कुंभलगढ़ का रास्ता है ना, वो अपने आप में एक बोल सकते हैं टूरिस्ट अट्रैक्शन है। आप इतना ज्यादा एंजॉय करेंगे, आप व्लॉग जरूर वॉच कीजिएगा।
तो यहाँ पर ना टोटल एक सौ बीस किलोमीटर आपको पड़ जाएगा। अगर मैं आपको बताऊं तो हमने लगभग नाइन नाइन थर्टी के आसपास स्टार्ट लिया था उदयपुर सिटी से और हम छः साढ़े छः बजे तक वापस आ गए थे दोनों चीजें अच्छे से एंजॉय करने के बाद। हाँ, हमें ऐसा लगा था कि हम फोर्ट में वन आवर और दे सकते थे, लेकिन हम काफी अच्छे से एंजॉय किए थे वहां पर दोनों चीजों को। तो इस तरीके से आप टाइमिंग का आइडिया एक लगा सकते हैं। यहाँ पर अगर आप चाहें तो haldighati स्किप कर दीजिए, डायरेक्ट कुंभलगढ़ चले जाइए और साथ में अगर आप चाहें तो रनकपुर भी कवर कर सकते हैं, बहुत ही प्यारा टेम्पल है वहां पर, उसे भी आप जरूर एंजॉय करिए। अगर आप चाहें तो नाथ द्वारा भी कवर कर सकते हैं, इसी रूट में आपको थोड़ा सा किलोमीटर और जाना पड़ेगा, आपको नाथ द्वारा भी मिल जाएगा, मतलब आगे नहीं जाना है, रास्ते में ही आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा और जाना पड़ेगा। तो नाथ द्वारा, रनकपुर, haldighati, कुंभलगढ़, ये प्लेसेस आप जरूर कवर करिए। अगर आप अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट करते हैं और रात तक अगर आपके पास टाइम है तो ये सारे प्लेसेस भी कवर किए जा सकते हैं काफी आसानी से। तो यहाँ पर अगर मैं आपको कुंभलगढ़ फोर्ट के बारे में और इंफॉर्मेशन दे दूं तो कुंभलगढ़ फोर्ट के लिए एक पॉइंट ध्यान रखिएगा, टिकट आप ऑनलाइन बुक करवा सकते हैं। यहाँ पर भी लाइंस बहुत बड़ी रहती है टिकट काउंटर पे, तो आप ऑनलाइन टिकट बुक कराइए। मैं आपको साइट का नाम बता देता हूँ, A S I dot PayUmoney dot com, ठीक है, A S I dot PayUmoney dot com. Thirty five rupees की टिकट है, ज्यादा कॉस्टली नहीं है पर पर्सन। और यहां पर आपको ध्यान देना होगा कि जब आप साइट पे जाएंगे तो ना आपको उदयपुर का कोई ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, आपको ऑप्शन दिखाई देगा जोधपुर का और जयपुर का, ठीक है। तो जोधपुर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कीजिएगा तो आपको वहां पर फिर कुंभलगढ़ फोर्ट शो होने लगेगा और काफी आसानी से आप बुक करवा पाएंगे। और वैसे आप वहां जाकर भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम ऐसा सच नहीं है। और पार्किंग के चार्जेस भी नॉमिनल हैं। और इसके अलावा कुंभलगढ़ फोर्ट में आपको टू टू थ्री आवर्स तो चाहिए अगर आप बहुत अच्छे से विजिट करना चाहते हैं तो। एक पॉइंट और ध्यान दीजिएगा, कुंभलगढ़ फोर्ट के अंदर जो कैमरा है वो अलाउ नहीं करते हैं, मीन्स वो आपको मना करके भेजेंगे। मोबाइल आप यूज कर सकते हैं, मोबाइल से शूटिंग आप कर सकते हैं, लेकिन प्रोफेशनल कैमरा से आप शूटिंग नहीं कर सकते हैं। हो सकता है रूल्स आगे चेंज हो, लेकिन जहां तक की इंफॉर्मेशन मेरे पास है वो मैंने आपको यहां पर बता दी है। इसके अलावा फ्रेंड्स कुंभलगढ़ से रिलेटेड कुछ और इंफॉर्मेशन है जो मैं आपको दे देता हूं। वहां पर फ्रेंड्स रिजॉर्ट भी हैं, बहुत अच्छे अच्छे रिजॉर्ट हैं, बहुत अच्छे अच्छे होटल्स भी हैं। आप चाहें तो वहां पर स्टे भी कर सकते हैं। अगर आप सिटी में नहीं रहना चाहते हैं, उदयपुर में भीड़ भाड़ में, तो आप वहां पर जाकर भी रह सकते हैं। और इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आप चाहे तो वहां पर जीप सफारी भी कर सकते हैं। Twenty nine hundred rupees per jeep का होता है, ठीक है। I think four to five person वहां पे अलाउड होते हैं। तो ये कुछ ऑप्शंस हैं कुंभलगढ़ फोर्ट से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स ये जो ट्रिप प्लान है ये थ्री डेज का हो गया। मान लीजिए अगर आप फाइव थर्टी या सिक्स ओ क्लॉक तक वापस आ गए और अगर आपकी ट्रेन जो है काफी लेट है नाइट में, तो आप फिर से आप चाहें तो घाट के आसपास एंजॉय कर सकते हैं, या जो प्लेस मैंने आपको टू डेज में बताया अगर आपने वो कवर नहीं किया तो आप वहां भी जा सकते हैं। इसके अलावा जिनके पास फोर्थ डे है वो इसी प्लान को फॉलो कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा रिलैक्सिंग वे में। जो मैंने आपको बताया शाम को करने वाली चीजें हैं, जैसे कि घाट्स आप शाम को एंजॉय करिए, बागोर की हवेली फॉक डांस शाम में ही होता है सेवन टू एट। इसके अलावा सज्जनगढ़ फोर्ट आप शाम को सनसेट एंजॉय कर सकते हैं।
और इसके अलावा बॉम्बे मार्केट आप शाम को एंजॉय करिए। तो ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं जो शाम को एंजॉय करने वाले। करनी माता जी का मंदिर, ठीक है, शाम को जाना चाहिए, आप बहुत अच्छा फील करेंगे। तो ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं। तो आप अगर चार दिनों के लिए हैं तो आप प्लेस बाय प्लेस डिवाइड कर सकते हैं कि आपको किस इवनिंग में कौन सा प्लेस एंजॉय करना है। और वैसे थ्री डेज इनफ है, थ्री डेज में आप बहुत अच्छे से यहाँ पर एंजॉय कर पाएंगे। इसके अलावा उदयपुर में और भी चीजें हैं, जैसे गुलाब बाग है, वहां पर आप जा सकते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग डिस्कस करें तो उदयपुर के आसपास भी बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें हैं, जैसे कि आप चित्तौड़गढ़ जा सकते हैं, चित्तौड़गढ़ का किला बहुत ही फेमस है। और इसके अलावा आप सास बहू टेम्पल जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके लिए कंप्लीट ट्रिप प्लान था। एट लास्ट मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दे देता हूं उदयपुर ट्रिप से रिलेटेड, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली हैं। तो फ्रेंड्स, इस पे जो फर्स्ट पॉइंट रहेगा कि आप ना कंफर्टेबल शूज या स्लीपर जरूर कैरी कीजिए, क्योंकि उदयपुर या आप बोल सकते हैं कंप्लीटली राजस्थान में आपको ना बहुत ज्यादा वॉक करना पड़ता है। बेसिकली आप फोर्ट्स देखते हैं, पैलेस देखते हैं, तो काफी वॉक करना पड़ता है। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन जब नहीं होती हैं तो बहुत परेशान भी करती हैं ये बातें। और इसके अलावा आप ध्यान दीजिएगा कि दिसंबर जनवरी को सिर्फ आप छोड़ दीजिए, बाकी आप कभी भी जाएं उदयपुर या राजस्थान, डे टाइम पे आपको मीन्स जैकेट वगैरह की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। नाइट के टाइम पे ही अगर आप नवंबर या फरवरी में फिर जा रहे हैं दिसंबर जनवरी को छोड़कर, तो आपको जैकेट की जरूरत पड़ सकती है। और इसके अलावा उदयपुर में ना बहुत सारी चीजें हैं करने के लिए, और ना मीन्स एक जगह से दूसरी जगह जाना बहुत लंबा डिस्टेंस नहीं है, लेकिन ट्रैफिक इतना ज्यादा होता है कि कई बार ना टाइम लग जाता है आपको। तो आप प्रॉपरली रिसर्च करके जाइएगा कि आपको कौन सा प्लेस कब कवर करना है, कितने प्लेसेस आपको कवर करने हैं, ताकि आप अच्छे तरीके से वहां पर एंजॉय कर पाए। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका वो है स्कूटी से रिलेटेड। अगर आपको स्कूटी या एक्टिवा या बाइक बुक करवानी है तो सिटी पैलेस के आसपास आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। ध्यान रखिएगा थ्री हंड्रेड रुपीज से ऊपर आप बिल्कुल भी स्कूटी या एक्टिवा बुक मत करवाइएगा, मैक्सिमम चार्जेस है वो। और अपनी आईडी प्रूफ जरूर कैरी कीजिएगा, और दो लोग हैं तो दो हेलमेट ही लीजिएगा। ये अगेन रिक्वेस्ट है, मैं हर एक वीडियो में आपसे रिक्वेस्ट करता हूं। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो दो लोग रहते हैं, एक भी हेलमेट यूज नहीं करते, या एक हेलमेट सिर्फ जो ड्राइव कर रहा है वो यूज कर रहा होता है। बहुत ही गलत है। मैंने हमेशा इस पॉइंट को बोला है कि आपकी गलती से नहीं, लेकिन अगर किसी और की गलती से आप गिर गए और सर के बल गिर गए तो क्या होगा उसके आगे मैं बोलना भी नहीं चाहता। इस पॉइंट को हमेशा ध्यान दीजिए, दो ही हेलमेट लीजिए। और इसके अलावा इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा कि अगर आप सिटी के बाहर जाते हैं, जैसे हमने कुंभलगढ़ फोर्ट के लिए भी बोला था, तो कुंभलगढ़ फोर्ट के लिए ना एक तो कोई देने को रेडी नहीं हो रहा था एक्टिवा, लेकिन हमने जब रिसर्च किया तो हमें मिल गई एक्टिवा, लेकिन ना वहां पर फिर चार्जेस एक्स्ट्रा लगे हमें। तो कुंभलगढ़ फोर्ट अगर आप जा रहे हैं तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज उस दिन का देना पड़ेगा एक्टिवा या स्कूटी का।
तो इस पॉइंट को भी आप ध्यान में रख सकते हैं और काफी आसानी से आप जा सकते हैं। आप व्लॉग देखिएगा, हमने पूरी रोड शो की है, आप काफी आसानी से एक्टिवा या बाइक से जा सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट ये रहेगा कि उदयपुर के पास में एक चिरवा टनल है, वहां पर भी आप चाहें, टाइम है अगर आपके पास, अगर आप चार दिनों के लिए हैं तो एक बार जाके विजिट कर सकते हैं, बहुत अच्छी फोटोज वहां पर आप ले सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप अकेले जा रहे हैं, मतलब आप सिंगल हैं, तो आप ये भी कर सकते हैं कि आप वहां पर हॉस्टल्स में रह लें। एक्चुअली उदयपुर में हॉस्टल का कल्चर भी बहुत बढ़िया है और वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन मिल जाते हैं आपको डॉर्मेट्रीज में और काफ़ी सस्ते ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, तो आपको लोगों से घुलने मिलने का मौका भी मिलता है और आप कम रेट में बहुत अच्छे से एंजॉय भी करते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स सिटी पैलेस में अगर मैं आपको म्यूजियम की टाइमिंग बता दूं तो nine thirty to five thirty होती है और फोर थर्टी पे ना टिकट काउंटर क्लोज हो जाता है, इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। और इसके अलावा ना कार पार्किंग के जो चार्जेस हैं सिटी पैलेस में वो थ्री फिफ्टी रुपीज हैं, थ्री हंड्रेड के ऊपर ही हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, काफी ज्यादा कॉस्टली हैं। तो जैसे मैंने आपको बोला ही है कि आप सिटी पैलेस के आसपास ही होटल लीजिए। तो अगर आपको अपनी कार से ट्रेवल करना भी है तो अपनी कार आप होटल में ही रखिए, ठीक है। सिटी पैलेस कार लेकर मत आइए, बहुत ज्यादा आपको कॉस्टली पड़ेगा। एक्टिवा या बाइक ला सकते हैं, पच्चीस या थर्टी रुपीज ही पार्किंग चार्जेस हैं, लेकिन कार बिल्कुल भी मत लेकर जाइए अगर आप पास से आ रहे हैं तो। इसके अलावा फ्रेंड्स सिटी पैलेस में लाइट एंड साउंड शो का भी ऑप्शन है। दो जगह होता है बेसिकली, दो डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेस हैं आपके। फाइव फिफ्टी के आसपास है एक प्राइस और एक प्राइस थ्री फिफ्टी के आसपास है, और चिल्ड्रन के लिए थोड़ा बहुत और कम हो जाता है, हाफ के आसपास पहुंच जाता है। तो आप लाइट एंड साउंड शो भी जरूर एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये कंप्लीट ट्रिप प्लान था उदयपुर के लिए। I hope आपको ये ट्रिप प्लान पसंद आया होगा। अगर आपको ये ट्रिप प्लान पसंद आया हो तो इस वीडियो को आप जरूर लाइक कीजिए और हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप वीडियो पे कमेंट भी कर सकते हैं या आप हमें डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हैं, या अगर आपके कोई सजेशन हो तो वो भी आप कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। और यहाँ पर जैसा मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, एट लास्ट अपना बहुत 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 ध्यान रखिए। Thank you.